नमस्कार दोस्तों, जैसा बड़े बुजुर्ग कहा करते हैं कि जब समय अच्छा हो तो मिट्टी को भी हाथ लगाने से सोना बनाया जा सकता है। अब चूंकि बिटकोईन ज़बरदस्त रैली की तरफ अग्रसर है, मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको ऐसे ऑल्ट कॉइन्स ला के दूं जिसमें अगले 100 दिनों में शायद पोटेंशियली 100 गुना प्रॉफिट आने के चांस हों। तो दोस्तों, इसी कड़ी में मैं आपके लिए ये खास ब्लॉकचेन लेके आया हूँ जिसका नाम है Partisia ब्लॉकचेन। ये लेयर 1 प्रोटोकॉल है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है और इसका बीटा नेट लाइव हो चुका है और ये सीधा-सीधा सोलाना, करदानो और इथीरियम से कम्पीट करता है, बहुत सारी आकर्षक नई फीचर्स के साथ जो उन बड़ी और ब्लॉकचेन्स में भी नहीं है। हर किसी के बारे में बात करेंगे, पर मुख्य उद्देश्य मेरा यह है इस सीरीज़ में कि जब आप सब लोग विचलित हैं कि हम अगला टेरा लूना, अगला सोलाना या फिर अगला पोल्का डॉट कहाँ से ढूंढें, तो मैं आपके लिए लेयर 1 सोल्यूशंस के ऊपर डिटेल्ड रिव्यू लेकर आ रहा हूँ कि जो इन सबसे, करदानो से, सोलाना से और जितने भी टेरा लूना, जितने भी बड़े लेयर 1 सोल्यूशंस हैं उनसे कम्पीट करे और साथ ही साथ आपको एक अवसर प्रदान करे जिन लोगों को लगता है कि उन्होंने पार्टी मिस कर दी है, जिनको लग-, लगता है कि काश हम 2019 में या 2020 में करदानो को खरीद पाते, मैटिक को खरीद पाते, उनके लिए मुझे लगता है कि बेहद आकर्षक अवसर है ये कि जो इतने गुणी ब्लॉकचेन को, जो मेरा मानना है कि वन ऑफ द अंडरडॉग्स है, स्टेल्थ प्रोजेक्ट जिसको कहते हैं कि छुपा रुस्तम, छुपा कर जिसके ऊपर डेवलपमेंट की गई थी, उसके बारे में मैं डिटेल में बात करूंगा। दोस्तों, आप मेरा नाम जानते ही हैं, मेरा नाम है रोहित शर्मा और Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, हमारे मूल उद्देश्य आपको पता ही है, संयम और संजोग। संयम हमने रखा इसलिए हम यहाँ तक पहुँचे हैं, इतना सारा प्रॉफिट हमने आज तक कमाया पिछले चार साढ़े चार सालों में। और संजोग इसलिए क्योंकि हमें अवसरवादी बनना है, संजोग ढूंढने हैं, जो संजोग हाथ से निकल चुके हैं उनको, उनको ध्या-, ध्यान से हटाकर नए संजोग ढूंढने। इसी कड़ी में मुझे लगता है कि ये जो आज का कॉइन है Particia, ये आपके लिए भविष्य में, आज नहीं कल नहीं, आने वाले 1-2 महीनों में बहुत ही मूल्यवान होने वाला है, खासकर 3 महीनों में, 100 दिनों में, जब तक बिटकोईन एक लाख डॉलर जाएगा शायद ये 100 गुना प्रॉफिट आपके लिए दे सकता है। तो है क्या ये? ये लेयर 1 सोल्यूशन है जिसमें वेब थ्री डॉट ओ के सारे गुण हैं, यानी कि इसके ऊपर आप डैप्स बना सकते हैं, जो आज का इंटरनेट है भविष्य के इंटरनेट की आपके इस पर प्रोडक्ट बना सकते हैं। शार्डिंग है इसमें, जैसे मैंने आपको बताया इसका, इसका जो है टेस्ट नेट लॉन्च हो चुका है और इसके मेन नेट में शार्डिंग होगी, यानी कि स्केलेबिलिटी का इशू नहीं रहेगा। स्केलेबिलिटी कब होती है? जैसे आपने देखा इथेरियम में ज़्यादा ट्रांजेक्शन होती है तो गैस फी बढ़ जाती है, सोलाना में ज़्यादा ट्रांजेक्शन होती है तो सोलाना डाउन हो जाता है। शार्डिंग के थ्रू नोड्स को आगे ट्रांसफ़र करके, लोड शेड करके जो है ये, आ, स्केलेबिलिटी की समस्या को बहुत ही आसानी से, आ, दूर कर सकता है। इसमें अभी पर सेकंड कितनी ट्रांजेक्शन होगी वो डेटा आना बाकी है, तो उस पर हम कड़ी निगाह रखेंगे। MPC प्रोटोकॉल के थ्रू इसमें ट्रांसपेरेंसी वर्ल्ड क्लास है। काफ़ी बड़े-बड़े ब्लॉकचेन जैसे कि, अ, बिटकोईन भी इस प्रोटोकॉल को यूज़ करते हैं, तो इसमें ट्रांसपेरेंसी हर एक नोड के ऊपर, हर एक एक्टिविटी के ऊपर रहेगी। तो जो डेवलपर्स को इस पर बहुत ट्रस्ट आता है कि जो हम काम कर रहे हैं वो ज़ाया नहीं जाएगा।
तो ये सारी चीज़ों को जैसे मैंने बताया बेस्ट ब्लॉकचेन से पिक करके एक समन्वय बनाकर, एक कॉम्बिनेशन बनाकर यहाँ पेश किया गया है। जुरिस्डिक्शन जुरिस्डिक्शन मैनेजमेंट में क्या होता है कि जब छोटे छोटे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाए जाते हैं तो जितना भी जितने भी वैलिडेटर उस पर काम करते हैं उन सारों का काम जो है एक साथ प्रभाव डाले, उसके लिए ये प्रोटोकॉल बनाया गया है। इंटरऑपरेबिलिटी है इसके अंदर, जैसे मैंने आपको बताया क्योंकि ओरेकल पे बेस्ड है तो बाकी ब्लॉकचेन्स पे भी इस पे डैप्स को मूव किया जा सकता है, जो मैंने आज सुबह की शाम की वीडियो में आपको बताया था कि कैसे मैटिक और बाकी अवालांच वगैरह ग्रो इसलिए किए थे क्योंकि उन्होंने जो है एक रिवॉर्ड प्रोग्राम चालू किया था ऐप्स के लिए कि आप आइए हमारे प्लेटफॉर्म पे और हम आपको रिवॉर्ड देंगे। वही सारी चीज़ें स्टेकिंग तो ऑलरेडी इसमें है ही है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये नए स्तर का प्रोजेक्ट है। सबसे बड़ी बात ये ये करदानो बेस्ड है। करदानो बेस्ड होने के कारण जितने भी बड़े बड़े नामी नाम हैं जो इथेरियम पे, करदानो पे, सोलाना पे काम कर चुके हैं, वो सब यहाँ पर लाए गए हैं। ऑलमोस्ट 1022 रिसर्च पेपर लिखे जा सकते हैं, जो लिखे जा चुके हैं, जो मेरे ख्याल से एक रिकॉर्ड है किसी भी नई ब्लॉकचेन के ऊपर इतने सारे रिसर्च पेपर लिखा जाना। इसका क्या इम्पैक्ट है? 50 से ऊपर इस पर जो प्रोजेक्ट्स बन चुके हैं और जिन प्रोजेक्ट्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा वो भी समय से बहुत आगे हैं। तो करदानो जो कि बदनाम है इस चीज़ के लिए कि बहुत बड़े नाम है बट ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट उस पर बन नहीं पाए, मुझे लगता है Particia ब्लॉकचेन जो है करदानो के ऊपर one of the big project बनकर आएगा। इसका ऑलरेडी एक वॉलेट बन चुका है। अगर आप लोग मेटामास्क यूज़ करते हैं तो आप देखेंगे यूआई ऑलमोस्ट मेटामास्क जैसे ही है। मेटामास्क जैसी फीचर्स लाकर जो लोग अपने कॉइन्स को हॉडल करना चाहते हैं, जो उसकी सिक्योरिटी पे ध्यान देना चाहते हैं, उनके लिए मुझे लगता है खासकर जो लोग करदानो फ़ैन हैं, जो कंपनियां करदानो पर मूव करेंगी वो वॉलेट के लिए Particia बेस्ड वॉलेट को ज़रूर यूज़ करेंगे, ऐसा मेरा मानना है। प्रिवेसी इसके कोर में है। जैसे मैं आपको पहले बता रहा था कि करदानो जो है एक बहुत ही प्रॉमिसिंग प्रोजेक्ट है, आप देख सकते हैं टॉप थ्री में आता है। तो बट उसके लिए बार बार ये बात कही जा, जाती थी कि उसके ऊपर लेयर्स नहीं बनी हैं, तो ये करदानो के ऊपर लेयर वन प्रोटोकॉल है, Particia ब्लॉकचेन प्रोटोकॉल, और इस कारण से जितने भी प्रोजेक्ट्स करदानो पर आना चाहते हैं, जब वो स्केलेबिलिटी सोल्यूशन मांगेंगे, जब वो चीपर सोल्यूशन मांगेंगे, जब वो कस्टम सोल्यूशन मांगेंगे, जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर bring your own chain, link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैं यहाँ पर खरीदारी के लिए कुछ भी वकालत नहीं कर रहा हूँ, केवल रिसर्च के लिए कि आप इस इस ब्लॉकचेन को और इसके प्राइस को गौर फरमाएं, अगले कम से कम 15-20 दिनों तक ट्रैक करें अलर्ट्स लगाकर, और तब इसमें जंप करें जब आपको लगे कि हाँ इस समय जो है हमें लगता है इसका प्रूफ हो चुका है, पीओसी हो चुका है, प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट, और सही टाइम पर इसमें एंट्री लें। पर जो लोग बार बार मुझसे सवाल पूछते थे कि करदानो किलर कौन सा है, सोलाना किलर कौन सा है, एथेरियम किलर कौन सा है, मुझे लगता है कि उनके लिए ये अच्छी एक पेशकश है, अच्छी एक ऑप्शन है जो फीचर से लबलैज है और जिसमें जैसे कि आप ट्वीट पे देख पा रहे हैं, उन्होंने रिसेंटली ट्वीट किया था, we are proud to announce that we have submitted our main net release candidate for audit. तो यानी कि इनको मेन नेट आने वाला है और पूरा रोड मैप इन्होंने लॉन्च कर डाल दिया है।
मुझे लगता है कि ये सर्वगुण संपन्न एक प्रोजेक्ट है जो ऑलरेडी सजेशन दे रहा है कि आप करप्शन के ऊपर, ट्रांसपेरेंसी के ऊपर, फेयर वैल्यूज़ के ऊपर, जो ऑलरेडी हज़ार से ऊपर वाइट पेपर निकाल चुके हैं कि आप इस पे किस तरह के प्रोजेक्ट्स और क्रिएट कर सकते हो। लेयर, लेयर वन की खासियत ये होती है कि उसके ऊपर आप किसी भी तरीके के प्रोजेक्ट बना सकते हो। आप उस पर आवे जैसा बैंक बना सकते हो, आप उस पर यूनिस्वैप जैसा स्वैपिंग प्लेटफॉर्म बना सकते हो, आप उस पर किसी सोशल मीडिया से रिलेटेड स्केलेबल सोल्यूशन बना सकते हो, वीडियो स्ट्रीमिंग से रिलेटेड। जैसे मैंने आपको कुछ नाम बताया, यहाँ पर क्रोम वॉलेट है इसका ऑलरेडी, इंस्टार डॉट कॉम जो है जिसके ऊपर ऐप बन रही है वो ओपन सोर्स सोशल मीडिया है जिस पे करीब दो लाख के वाई सी वेरीफाइड मेंबर्स बन चुके हैं। इस पर आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से लॉन्च पैड बना सकते हो, इस पर आप इंटरनेट सर्च इंजन बना सकते हो। लेयर वन सोल्यूशन की खासियत यह है कि वो इंटरनेट की तरह है, आप उस पर कुछ भी बिल्ड कर सकते हो। वो पाइथन पी एच पी की तरह है, आप उस पर कुछ भी बिल्ड कर सकते हो। ये आपको स्पीड, स्केलेबिलिटी और चीप कॉस्ट के हर वो गुण प्रोवाइड करेगा जो इन सारी बड़ी टीम ने, जो ज़बरदस्त नाम है, उन्होंने इथेरियम वगैरह में जो कमियां पाई थी। और बड़ी टीम के होने का सबसे इंपॉर्टेंट फ़ायदा क्या होता है दोस्तों, जब अवालांच और इन सब ने सोलाना ने फंड रेज किया, उसके बाद इनके प्राइस में एक ज़बरदस्त बूम आता है। तो इतनी बड़ी काबिल टीम होने का फ़ायदा क्या है, जिनको ऑलरेडी इंडस्ट्री का अनुभव है, जो ऑलरेडी सारे वीसीज को जानते हैं, सूनर और लेटर ये लोग फंड ज़रूर रेज करेंगे। और अगर हम इस किश्ती पर एक महीने पहले सवार हो जाते हैं तो हमको बहुत ही रॉक बॉटम प्राइस पे ये मिल सकता है। ये सारी चीज़ें संजोग से मिलनी चाहिए, तभी ये सौ एक्स जा सकता है कि इसको फंडिंग भी मिले, इस पर स्केलेबिलिटी भी फास्ट हो। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ इस पर निगाह रखें और अगर आपको इंटरेस्टिंग लगता है तो आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। मेरा नाम है रोहित और ये पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने सवाल भी डालिए। और जो सिंपल सा गिव अवे क्वेश्चन मैं आज पूछना चाहता हूँ वो ये है कि क्योंकि मैंने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के बारे में आज बात की, Particia के कंपटीशन में सबसे बड़े दो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म कौन से हैं, या सबसे बड़े अगर आपको नहीं भी पता तो भी किन्हीं दो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म्स का आप नाम बताइए। वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मेरी बिल्कुल भी ऐसी इच्छा नहीं कि आप Particia में इन्वेस्ट करें या Particia को फॉलो करें। आप स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट Ecosystem को फॉलो करें ताकि जो अज्ञानी इन्वेस्टर्स अक्टूबर 2021 में ये बोल रहे हैं कि अरे हमसे सोलाना या अवालांच मिस हो गया, वो 2023 में ये चीज़ ना बोलें। हम सब अज्ञानी हैं, हम सबके पास सीखने का मौका है, तो मैं चाहता हूँ कि आप आज सीखकर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट Ecosystem में लोगों से पहल कर सकें और इससे भी बढ़िया स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म्स को पहचान सकें। इसलिए आपको दो किन्हीं दो प्लेटफॉर्म्स का नाम बताना है। और आशा करता हूँ दोस्तों कि आप स्वस्थ हैं, आप सुरक्षित हैं और आपने वैक्सीन लगवा लिए हो, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आप किसी की हेल्प नहीं कर सकते तो एटलीस्ट वैक्सीन लगाकर और मास्क पहनकर आप समाज की हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि भगवान की दया से, ऊपर वाले की दया से, अल्लाह के करम से जो कोरोना है वो काफ़ी हद तक नियंत्रण में है और हमें इसी तरीके से नियंत्रण में रखना है। अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद।